तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें हम आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic ratio and proportion. So students, ratio and proportion में Practice Questions की सीरीज चल रही है, जिसमें आज की क्लास में भी कुछ नए तरीके के Practice Questions मैं आपके लिए लेके आया हूं। सो इससे पहले के सभी पार्ट्स आप देख चुके होंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। इससे आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा और कोई भी डाउट नहीं आएगा। सो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं आज की क्लास में हम किस तरह के यूनिक क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि एग्जाम में ज्यादातर रिपीट होते हैं। सो, आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहां पर जो क्वेश्चन लिखा है, if x square plus four y square is equal to four x y then x is to y. अब स्टूडेंट्स ये थोड़े से अपर लेवल के क्वेश्चंस हैं। इसके लिए आपको अलजेब्रा के जो फॉर्मूले हैं, जिसमें a plus B का whole square, a minus B का होल स्क्वायर, ये आपको याद होना चाहिए। और अगर याद है तो आप क्वेश्चन देखते ही समझ गए होंगे। सो स्टूडेंट्स, अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो देखिए कैसे होगा। ये हो गया x square plus four y square, और मैं इस नंबर को भी अगर यहां पे ले आता हूं तो ये माइनस में आ जाएगा, इज इक्वल टू यहां पे जीरो बचा। अब यहां पे मुझे साफ साफ फॉर्मूला दिख रहा है। फॉर्मूला कैसे बनेगा स्टूडेंट्स, देखिए ये हो गया a और ये हो गया b और ये हो गया माइनस टू ए बी। क्या ये बात सही है? अब देख सकते हैं अगर आप इसको खोलेंगे तो ऊपर वाला ही नंबर बनेगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे फॉर्मूला बना दिया। अब ये a square plus b square minus two a b का फॉर्मूला है, तो आंसर क्या आएगा स्टूडेंट्स, ए माइनस बी का whole square is equal to zero. ठीक है, यहां तक पहुंच गए। अब क्वेश्चन बहुत थोड़ा सा ही बचा है। क्या होगा स्टूडेंट्स, देखिए स्क्वायर जब यहां पे लगेगा तो देखिए जीरो का अंडर रूट जीरो ही होता है, तो इसका मतलब मैं यहां से स्क्वायर हटा के इज इक्वल टू जीरो लिख सकता हूं। अब ये टू वाई यहां पे चला जाएगा, x is equal to two y बचा। अब रेशो बनाने का तरीका मैंने आपको बताया हुआ स्टूडेंट्स, जितने भी वेरिएबल्स हैं एक तरफ कर दीजिए और नंबर को एक तरफ। तो इसका मतलब x अपॉन वाई हो गया is equal to two, two के नीचे कुछ नहीं है तो यहाँ पे वन लिख दीजिए। तो x रेशो y आ गया two is to one. So हमारा ऑप्शन नंबर ए आंसर रहेगा। क्लियर स्टूडेंट्स, मजेदार क्वेश्चन था और इसमें आपका अलजेब्रा भी रिवाइज हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं students, if five x square minus thirteen x y plus six y का square is equal to zero, then x is to y की वैल्यू निकालनी है आपको। अब यहां पर आप देखिए a square plus b square minus two a b है, लेकिन निकल नहीं पाएगा। क्यों स्टूडेंट्स, देखिए क्योंकि यहां पर तो मुझे पता था कि फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, लेकिन क्या मुझे पता है फाइव किसका स्क्वायर है? फाइव तो किसी नंबर का स्क्वायर नहीं होता।
ठीक है, उसी तरह सिक्स भी किसी नंबर का स्क्वायर नहीं होता, हालाँकि होता है, किस नंबर का होता है, फाइव देखिए इसका स्क्वायर होता है, सिक्स इसका स्क्वायर होता है, लेकिन इसको हम फालतू में यूज नहीं करेंगे, हम इसको मिडल टर्म स्प्लिट से करेंगे, इसमें बीच वाला नंबर तोड़ के देखेंगे। आइए स्टूडेंट्स देखते हैं। तो यहाँ पे मैं दोबारा से लिख देता हूं five x square minus thirteen x y plus six y square is equal to zero. अब देखिए फाइव और सिक्स को मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पे आ गया थर्टी। अब थर्टी को मुझे इस तरह से तोड़ना है कि यहाँ पे माइनस थर्टीन आ जाए, तो यहाँ पर क्या होगा स्टूडेंट्स, टेन और थ्री, टेन और थ्री से मैं थर्टी बना सकता हूं और थर्टीन भी बना सकता हूं। तो इसका मतलब मुझे कुछ इस तरह से लिखना होगा। यहाँ पे minus ten x y minus three x y ताकि ये थर्टीन बन जाए, और प्लस सिक्स वाई का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पहले दो में जो भी कॉमन आ रहा है वो देख लेता हूं, जो कि आ रहा है फाइव एक्स, तो यहाँ पे एक्स माइनस टू वाई बचा, और बाद के दोनों में क्या कॉमन आ रहा है students, minus two y common आ रहा है। तो देखिए टू तो कॉमन नहीं आ रहा, सॉरी थ्री कॉमन आ रहा है, माइनस थ्री वाई कॉमन आ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे बचा x minus two y is equal to zero. अब देखिए दोनों नंबर में ये वाली चीज कॉमन आ रही है, तो अब मैं क्या लिख दूंगा स्टूडेंट्स, x माइनस टू वाई को जो भी कॉमन आ रहा है वो निकाल देता हूं। देखिए इन दोनों को कॉमन निकाल दिया मैंने इस तरफ, और जो बचे हुए नंबर दोनों हैं वो साथ में लिख देता हूं। तो five x minus three y यहाँ पे आ गया इक्वल टू जीरो। अब देखिए स्टूडेंट्स ये भी जीरो के बराबर है, ये भी जीरो के बराबर है, तो मैं कैसे लिख सकता हूँ इसको, x minus two y is equal to zero और यहाँ पे five x minus three y is equal to zero. अब मुझे रेशोज निकालनी है, ठीक है। अब देखिए रेशो कैसे निकलेगी, जैसे यहाँ पे किया था ना, बिल्कुल वही काम करना है। X is equal to two y है, y को यहाँ भेजिए, x upon y is equal to two is to one, तो एक रेशो तो आ गई टू इज टू वन, और दूसरी रेशो क्या आएगी स्टूडेंट्स, देखिए five x is equal to three y कर दीजिए, y को यहाँ भेजिए, फाइव को वहां पे भेजिए, x upon y is equal to three upon five आ गया, तो दूसरी रेशो आ गई थ्री इज टू फाइव। अब यहां पर देखिए दो आंसर आ गए हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑप्शंस में भी देखिए दो दो आपको आंसर दे रखे, तो या तो ये आंसर होगा या ये आंसर होगा। अब यहां पर हम कौन सा ऑप्शन चुनेंगे स्टूडेंट्स, देखिए थ्री इज टू फाइव और टू इज टू वन वाला ऑप्शन चुनना, गलती से इनको आगे पीछे करके ये वाला क्वेश्चन मत चुन लेना, ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा आपका, और ना ही ये सिंगल सिंगल लेना। तो आई होप ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आपको समझ आया होगा। स्क्रीनशॉट लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे।
तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन थ्री की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है if A B is equal to thirty six then which of the following is correct. So students आपको इसमें क्या करना है, देखिए ए और बी को मल्टीप्लाई करके 36 दिया हुआ है। अब यहाँ पे आपको हिट एंड ट्रायल मेथड लगाना है। हिट एंड ट्रायल मतलब आपको एक एक करके ऑप्शंस चेक करने हैं, क्योंकि इसका सॉल्यूशन तो कुछ खास हो नहीं पाएगा। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, ऑप्शंस चेक करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर अगर मैं पहले ऑप्शन को देखूं तो ये हो गया a upon nine, a upon nine is equal to four upon b, क्या ये हो गया। अब देखिए यहां पर इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, ये हो गया ए बी और ये हो गया 36। ये लो ऑप्शन नंबर ए ही आंसर है, ठीक है ना। ये देखो A B is equal to thirty six आ गया ना, तो इसका मतलब ऑप्शन ए ही आंसर है। हालांकि मान लेते हैं ऑप्शन ए नहीं होता तो हम और आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए नाइन ऊपर लिखना है, ए नीचे लिखना है, फोर ऊपर और बी नीचे। अब देखिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमारा जो आंसर आना चाहिए था वो नहीं आ रहा है। यहाँ पे nine b is equal to four a आ रहा है। और अगर इस तरफ और बढ़ते हैं students, a upon eighteen is equal to b upon three, तो यहाँ पर भी अगर देखिए इसको इससे काट देता हूं तो a is equal to six b हो रहा है, यहाँ पर भी नहीं आएगा। और a upon six is equal to b upon six में तो ये दोनों कट ही जाएंगे, तो a is equal to b भी आंसर नहीं आ रहा है। क्लियर? तो इसका मतलब हमारा जो आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर ए आएगा। क्वेश्चन फोर की तरफ बढ़ते हैं students. If 20% of P plus Q is equal to 50% of P minus Q, the then P is to Q, तो आपको रेशियो निकालनी है P is to Q की। बच्चों वाला क्वेश्चन है, देखते हैं। 20 अपॉन हंड्रेड लिख सकता हूं, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई बाय यहां पे P plus Q लिख दिया, is equal to 50 upon hundred लिख दिया students, multiply by P minus Q लिख दिया यहाँ पे। इतना क्लियर? तो इस तरह से वही जैसे इंग्लिश को मैथ्स में चेंज कर दिया मैंने। अब देखिए स्टूडेंट्स, जितना भी सॉल्व होता है सॉल्व कर दीजिए। ये हो गया वन अपॉन फाइव, तो इसका मतलब मैं यहां पे लिख सकता हूं P plus Q upon five is equal to, ये दोनों कट के क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू हो जाएगा। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं P minus Q upon two. अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए इसको, और मल्टीप्लाई में आपको पता ही है ये वाला नंबर दोनों से मल्टीप्लाई होगा और ये भी दोनों से होगा। चलिए अब देखिए मैं शॉर्ट में कर रहा हूं, तो यहां पर जब P को देखिएगा, P को, तो ये टू पी यहां पर है और यहां पर क्या है स्टूडेंट्स, फाइव पी, तो ये टू पी वहां जाके माइनस होगा तो क्या बच जाएगा, थ्री पी, तो यहां पर तो थ्री पी आ गया। अब Q की बात करते हैं, देखिए यहाँ पे टू क्यू है और यहाँ पे माइनस में फाइव क्यू है, तो ये माइनस वाला फाइव क्यू जब यहाँ पे टू से ऐड होगा तो सेवन क्यू बन जाएगा स्टूडेंट, सेवन क्यू। अब देखिए मुझे क्या करना है, P और Q की रेशियो निकालनी है, तो मैं Q को यहाँ पे भेज रहा हूँ, थ्री को यहाँ पे, तो seven upon three is equal to P upon Q. So answer आ चुका है seven is to three, option number C. याद रखना है स्टूडेंट्स कि जिस जो भी आपको रेशियो निकालनी होती है वो पहला वाला नंबर ऊपर होना चाहिए, ठीक है। यहां पर मैं अगर P को नीचे भेज देता तो Q is to P आ जाता, जो कि गलत होता। तो आपको अरेंजमेंट जरा देख के करना है। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए स्टूडेंट्स, उसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क में।
So students question five आप देख सकते हैं, ये मैंने आपके होमवर्क के लिए दिया है, इसको अच्छे से पढ़िए, समझिए और जो भी आपका आंसर आता है कमेंट बॉक्स में मेंशन करके अपना आंसर चेक कराइए। सो स्टूडेंट्स यहाँ पर Ratio and Proportion का ये पार्ट खत्म होता है। आई होप आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे और कोई भी डाउट नहीं होगा। सो, बहुत जल्द मिलते हैं अपने अगले पार्ट में। Till then students, take very good care of yourselves, have a nice time, God bless you, bye bye.